नमस्कार मैं स्वाती और आप देख रहे हैं विंधिया टाइम्स पीयम मोदी ने गरीवों आवास हीनों को इस्थाई पक्का आवास देने की योजना बनाई वै भी भ्रष्टाचार की जद में आ गई सतना शहरी छेतर में कॉलोनी विक्सित कर आवास आवंटन कीरी अपनाई गई प्रक्रिया का नाजायज फायदा उठाते हुए तमाम धन्ना सेठों ने घर खरीद लिया इन घरों में हुए फरजी वाड़े का खुलासा तब हुआ जब एक किरायदार पर हमला हो गया जिसके बाद अब नगर निगम की जिम्मेदार अधिकारियों के द्वारा लीपा पोती शुरू की जा रही है सतना शहर के वाड क्रमांग 45 में रहने वाले आवास हीनों के लिए उतैली और क्रिपालपुर में कुल 2712 आवासों का निर्माण 188.26 करोड की लागत से कराया गया यह आवास उन लोगों को दिये जाने थे जिनके पास शहर में जमीन का कोई तुकड़ा और उनके पास कोई पक्का घर भी नहीं था इस बीच नगर निगम के द्वारा की गई आवंटन प्रक्रिया में नगर निगम के पूर्व पार्शद उनके नस्दीकी रिष्टेदार तमाम व्यापारियों को आवास दे दिया गया यह आवंटन नगर निगम के प्रभारी ईई अरुण मिश्रा के कारेकाल में संपन्य हुए जिसको लेकर पहले भी सवाल उठते रहे हैं अरुणतिवारी के द्वारा व्यक्तिगत आवास वाली सूचना में भी कई अपात्रों को लाब देने का कारनामा किया गया था अरुणतिवा फ। ट्पी पातै आवच Candina रहे पिलोक में लॉग एका का में दोपाक में भीडतिव कि यह तो बना आले हैं दे टूजिए तो बना आले हैं दे टूजिए मेरे सकते हैं कि यह तो और है किमावस में मेरे पास जो जानकारी प्राप्थ हुई है कुछ लोगने कंप्लेव की है कि वहाँ पर कुछ हैसे लोग रह जिन को पास गाड़िया और संपन्न लोग हैं उन्होंने गलत तरीगे से अलाट्मेंट कराया है। इसकी जानकारी मिली है। मैंने अधिकारियों से बोलरा है। स्कारवाई οरों के उब सकता है वहां से बेधगल करें और जूं गरीबों को हक उनोंनी छीना है उनको मकान ईलाट करें यह प्रक्रिया है उस प्रक्रिया के तह्त मैंने कारवाई करवा करवा रहा है dame करीन झाल